Welcome to memory technique. For to understand memory technique, memory technique को समझने के लिए हमें ज्ञान के बारे में, नॉलेज के बारे में जानना जरूरी है। तो नॉलेज, ज्ञान, ज्ञान क्या है, ज्ञान क्या है? ओके, उसके पहले हम लोग समझेंगे कि मतलब ज्ञान कितने तरह के होते हैं। तो हमारे अंदर जो ज्ञान है, ओके, वो स्टोर्ड डाटा है, वह स्टोर्ड डाटा है और वो दो तरह के होते हैं। एक को बोलते हैं सैद्धांतिक ज्ञान और एक को बोलते हैं व्यावहारिक ज्ञान। ओके, तो सैद्धांतिक ज्ञान को हम लोग बोलते हैं Cognitive knowledge, cognitive knowledge, और व्यावहारिक ज्ञान को हम लोग बोलते हैं स्किल। कितना भी किताब में पढ़िए कि रोटी ऐसे पकाना है, आटे को गूंथ लो, उसकी लोइया बना लो, ओके, डफ बना लो, उसके छोटे-छोटे बॉल बनाओ, उसको हाथ में रोल करके उसकी गोलियां बनाओ, उसको चिपटा करो और बेलन से उसको रोल करके गोल गोल शेप दे दो। ये किताब में पढ़ाया जा सकता है, लेकिन आप रोटी नहीं बना पाएंगे जब तक कि आप दो बार, तीन बार, पांच बार, सात बार उसके या उसका अभ्यास न करें। अगर अब आप अभ्यास करते हैं तो आप रोटी बनाने में सक्षम हो जाते हैं। लेकिन कुछ बातें हैं जो केवल दिमाग का ही खेल है, उसमें केवल दिमाग ही काम करता है। तो जो व्यावहारिक ज्ञान है, व्यावहारिक ज्ञान में हमारे अंग संलिप्त होते हैं, उसको बोलते हैं साइकोमोटर। अब मैं लिख देता हूं साइकोमोटर, साइकोमोटर इट मीन्स हमारा दिमाग भी काम करता रहता है और हमारे अंग भी काम करते रहते हैं। मोटरसाइकिल चलाना, ओके, यह एक स्किल है। लेथ मशीन चलाना, यह एक स्किल है। रोटी बनाना, यह एक स्किल है। ओके, मकान की चिनाई करना, यह एक स्किल है। फर्नीचर बनाना, यह एक स्किल है। बहुत सारे स्किल्स हैं। और दूसरे तरह का जो ज्ञान है सैद्धांतिक ज्ञान, जैसे ओके, टॉलेस्ट बिल्डिंग, विश्व का टॉलेस्ट बिल्डिंग कौन सा है? तो आप याद करेंगे ये बुर्ज खलीफा है। यह कौन सा ज्ञान है? इसमें आपके कर्मेंद्रियों का कोई काम नहीं हुआ, आपको केवल दिमाग में ही सोचना है और मुंह से बोल देना है। ओके, कर्मेंद्रिय मुंह है जो बोलने का काम करता है। ओके, तो इसमें, इसमें स्किल नहीं है, इसमें स्किल नहीं है, इसमें केवल Cognitive knowledge है। दूसरा cognitive skill, A plus B whole square that is equal to A square plus two A B plus B square. इस टाइप का जो नॉलेज है उसे हम बोलते हैं Cognitive knowledge और उसको बोलते हैं सैद्धांतिक ज्ञान। ओके, सैद्धांतिक ज्ञान और व्यावहारिक ज्ञान आप समझ गए होंगे। तो व्यावहारिक ज्ञान को में दक्षता लाने के लिए कई बार प्रैक्टिस करना पड़ता है और तब जाकर के व्यावहारिक ज्ञान की दक्षता आती है। सैद्धांतिक ज्ञान को ओके स्ट्रांग बनाने के लिए हमारे ब्रेन को स्ट्रांग बनाना है और उसके लिए memory technique, उसके लिए काम आएगा memory technique, recall of course. कुछ कुछ काम है जो व्यवहारिक काम में भी जो सैद्धांतिक नॉलेज है, सैद्धांतिक ज्ञान है, उसकी उपयोगिता है। दोनों आपस में जुड़े हुए हैं, दे आर इंटरलिंक्ड। ऐसा नहीं है कि जिसके पास सैद्धांतिक ज्ञान नहीं है वह व्यावहारिक ज्ञान में बहुत ही कुशल होगा। जो सैद्धांतिक ज्ञान में उम्दा है वही आदमी व्यावहारिक ज्ञान में भी उम्दा हो सकता है। तो प्रकृति ने इस तरह से शरीर की संरचना की है कि जिसका सैद्धांतिक ज्ञान ऊंचा रहता है उसका व्यावहारिक ज्ञान भी ऊंचा रहता है, जिसका व्यावहारिक ज्ञान ऊंचा रहता है उसका सैद्धांतिक ज्ञान भी ऊंचा रहता है। तो दोनों साथ-साथ डेवलप होता है। तो ये सैद्धांतिक ज्ञान और व्यावहारिक ज्ञान, उपयोगिता दोनों ही की है, उपयोगिता दोनों ही की है। तो आज के वीडियो में हम लोग यहीं पर इसको बंद करेंगे। ओके, एक और कॉग्निटिव स्किल, अकबर के पिता का नाम क्या था? अकबर के पिता का नाम था हुमायूं। यह ज्ञान कैसा ज्ञान है? यह ज्ञान सैद्धांतिक ज्ञान है। यह ज्ञान ओके क्या है? दैट इज cognitive knowledge है। लेकिन साइकिल कैसे चलाना है आप थ्योरी में बोल दीजिए, आपका बच्चा नहीं चला पाएगा। तैरना कैसे है आप थ्योरी में बोल दीजिए, ऐसे ऐसे तैरना चाहिए, हाथ ऐसे घुमाइए ऐसे, लेकिन नहीं, जब तक आप तैरते नहीं हैं आपको तैरने की ओके क्रिया नहीं आ सकती है, तैरने की कला नहीं आ सकती है। फर्नीचर ऐसे बनाएंगे, ऐसे बनाएंगे, ऐसे बनाएंगे, एक ये क्या बोलते हैं, बसला लेंगे, नहीं बनेगा जब तक आप एक बार नहीं बनाइए, दो बार नहीं बनाइए, तीन बार, उसमें दक्षता लानी पड़ती है, प्रैक्टिस करनी पड़ती है, तभी जाकर के आप कुर्सी बना पाएंगे। तो ज्ञान ये है, दो तरह के ज्ञान, इसको समझना जरूरी था। इसको समझने के बाद हम लोग और कुछ memory technique की बातें करेंगे। अब इस व्यवहारिक पर थोड़ा कम, अब हम लोग ज़्यादा ध्यान देंगे सैद्धांतिक पर। सैद्धांतिक का डेवलपमेंट होना ज़्यादा जरूरी है। ओके, ऑफ कोर्स सैद्धांतिक व्यवहारिक के लिए भी memory technique उतना ही जरूरी है, लेकिन सबसे ज़्यादा जरूरत पड़ती है ब्रेन की इस Cognitive knowledge को डेवलप करने के लिए।